प्यारे विद्यार्थियों, सेट वन ऑलरेडी हम अपलोड कर चुके हैं। चैप्टर वाइज आपके छः वीडियो बना दिए हैं, छः ही वीडियो को पढ़ लेना, उनमें से आपको क्वेश्चन सारे के सारे देखने को मिलेंगे। तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इकोनॉमिक्स की तरह पछताना मत, क्योंकि इकोनॉमिक्स में भी मैंने बोला था कि इन वीडियोस को देख लो, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट्स बाद में कमेंट करके कहते हैं सर हमसे गलती हो गई। तो ये गलती मत करना, अब आने वाले जो एग्जाम है उनको सही कर लेना, तो पिछले वाले एग्जाम का स्कोर जो है वो मेंटेन हो जाएगा। सेट टू Accountancy फर्स्ट जो क्वेश्चन है इंग्लिश और हिंदी मीडियम के लिए, साझेदार का दायित्व होता है तो असीमित होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया आपसे कि साझेदार का फर्म से संबंध होता है तो वो कैसा होता है, अभिकर्ता का एक एजेंट के रूप में। उसके बाद में है आपका साझेदारी अनुबंध बनाना है तो ये क्या है आपका साझेदारी अनुबंध बनाना अनिवार्य है। इसके बाद में नेक्स्ट जो है आपका साझेदारी समझौते के अभाव में किसी फर्म के लाभ एवं हानि का विभाजन किया जाता है तो वो होगा आपका समान अनुपात में। इसके बाद में है आपका साझेदारी फर्म में लाभ हानि का विभाजन किया जाता है तो वो हो जाएगा आपके समझौते के अनुसार, एज पर एग्रीमेंट। इसके बाद में है लाभ हानि नियोजन खाता बनाया जाता है तो आंसर हो जाएगा विभाज्य लाभ निर्धारण के लिए, यानी कि जो डिवीजन के लिए प्रॉफिट जो भी होगा। और निम्न में कौन सा लाभ का विनियोजन है तो क्या आंसर होगा आपका पूंजी पर जो है ब्याज, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। फर्म के लिए आहरण पर ब्याज है तो क्या है आपको पता ही है कि वो आय होता है। इसके बाद में एक्स वाई जेड जो है एक फर्म के साझेदार हैं जो लाभ हानि को तीन चार तीन और एक के अनुपात में बांटते हैं। उन्होंने भविष्य में पाँच चार तीन के अनुपात में लाभ बांटने का निर्णय लिया। इन्होंने लाभ अनुपात को चेंज किया। यहाँ पे एक्स और वाई के त्याग का अनुपात जो है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा टू बाई ट्वेंटी फोर और वन बाई ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर जो है आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साझेदारी फर्म के पुनर्गठन पर अलिखित देनदारी का लेखा करने पर होगा तो क्या होगा, तो वो होगा वर्तमान साझेदारों को हानि। उसके बाद में है आपका साझेदारी फर्म के पुनर्गठन पर अलिखित संपत्ति का लेखा करने पर क्या होगा, तो आंसर हो जाएगा वर्तमान साझेदारों को लाभ। एक ध्यान रखना दोनों स्टेटमेंट में बस थोड़ा सा फर्क है। इसके बाद में है आपका पूर्ण मूल्यांकन खाते का शेष पुराने साझेदारों के पूंजी खातों में हस्तांतरित किया जाता है, तो पुराने लाभ हानि अनुपात में। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ए बी सी डी लाभ हानि को बराबर बराबर बांटते हुए साझेदार हैं। उन्होंने अपने लाभ विभाजन का अनुपात दो दो एक एक में परिवर्तित कर लिया है। सी कितना त्याग करेगा ये आपको बताना है, तो त्याग आपको निकालना आता है एक बटे बारह। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नए साझेदार द्वारा ख्याति की राशि नगद लाने पर पुराने साझेदारों, साझेदारों द्वारा बांटी जाती है, तो वो त्याग अनुपात में बांटी जाती है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। इसके बाद में है पूर्ण मूल्यांकन खाता में नाम पक्ष पर जमा पक्ष का आधिक्य है, तो वो क्या है, प्रॉफिट।
नए साझेदार द्वारा नगद में लाई गई ख्याति कहलाती है तो वो कहलाती है प्रीमियम। इसके बाद में है आपका ए और बी तीन एक के अनुपात में लाभों और हानियों को बांटते हैं। सी को एक बटे चार, वन बाई फोर हिस्से के लिए जो है साझेदारी में प्रवेश दिया जाता है। ए और बी का त्याग अनुपात है तो वो कितना है? तीन अनुपात एक, थ्री रेसो वन। इसके बाद में है त्याग अनुपात का सूत्र आपको बताना है तो आपका क्या आंसर होगा? पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। उसके बाद है आपका संपत्तियों एवं दायित्वों का पुनः मूल्यांकन, मूल्यांकित मूल्य पर दिखाया जाता है तो नए आर्थिक चिट्ठे में। इसके बाद में है आपका किसी नए साझेदार के प्रवेश पर अवितरित लाभों को जो कि पुरानी फर्म के चिट्ठे में दर्शाए गए हैं पूंजी खातों में हस्तांतरित होंगे, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? पुराने साझेदारों के पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। इसके बाद है आपका लाभ प्राप्ति अनुपात की गणना की जाती है तो किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर की जाती है। इसके बाद है आपका एक साझेदार के अवकाश ग्रहण करने के समय अलिखित संपत्तियों का व्यवहार किस प्रकार किया जाता है तो पूर्ण मूल्यांकन खाते में क्रेडिट करके। इसके बाद में है आपका एक साझेदार के अवकाश ग्रहण करने पर संपत्ति एवं दायित्वों के पूर्ण मूल्यांकन के लाभ पूंजी खाते में जमा किए जाने चाहिए तो वो होगा आपका सभी साझेदारों के पुराने लाभ विभाजन अनुपात में। इसके बाद है आपका यदि अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदारों को अवकाश ग्रहण करने पर तुरंत पूर्ण भुगतान नहीं किया जाता है तो उसके बाकी को हस्तांतरित किया जाता है, तो किसमें किया जाता है? तो उसके ऋण खाते में, लोन अकाउंट में। उसके बाद में है आपका अवकाश ग्रहण करने वाले साझेदार को देय राशि चिट्ठे में दिखाई जाती है तो वो हो जाएगा ऋण के रूप में। इसके बाद में सभी साझेदारों के संयुक्त जीवन पर ली गई बीमा पॉलिसी जो है वो संयुक्त जीमा जीवन पॉलिसी है। इसके बाद में पूर्ण मूल्यांकन खाता किस समय तैयार किया जाता है तो आपका जो नया साझेदार प्रवेश करता है तब भी, किसी साझेदार के अवकाश ग्रहण पर भी और किसी के मृत्यु पर भी, तो इनमें से सभी। इसके बाद में एक साझेदार की मृत्यु के समय पर फर्म के सभी साझेदारों के लिए ली गई संयुक्त बीमा पॉलिसी के प्र, के प्रति बीमा कंपनी से खाली स्थान पाती है तो वो पॉलिसी राशि, राशि पाती है, पॉलिसी अमाउंट पाती है। उसके बाद में है एक साझेदार की मृत्यु होने पर संयुक्त जीवन बीमा पॉलिसी को निम्न के पूंजी खाते में जमा किया जाता है तो वो होगा मृत साझेदार सहित सभी साझेदारों के। इसके बाद में है आपका किसी साझेदार की मृत्यु पर संपत्तियों के पूर्ण मूल्यांकन के लाभ को पूंजी खाते में जमा किया जाता है तो होगा सभी साझेदार के। इसके बाद है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, एक साझेदार की मृत्यु के समय लाभ या हानि के निर्धारण के लिए तैयार किए जाने वाले खाते को कहा जाता है तो इसको कहा जाता है पूर्ण मूल्यांकन खाता। इसके बाद में है आपका एक साझेदार की मृत्यु की दशा में स्थिति विवरण में प्रदर्शित कर्मचारी भविष्य निधि को दिखाया जाएगा तो वो हो जाएगा नए स्थिति विवरण के दायित्व पक्ष में। इसके बाद है आपका लेखांकन वर्ष में साझेदार की मृत्यु होने की दशा में अंतरिम लाभ की गणना की जाएगी तो वो हो जाएगा समय या बिक्री के आधार पर, ठीक है, जो बिक्री हुई है या फिर उस समय क्या माहौल है उस हिसाब से।
चौंतीस नंबर है, अंशों के निर्गमन पर बट्टा जो है वो क्या है? अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आंसर हो जाएगा आपका जो है पूंजीगत हानि है। इसके बाद में है अंशधारियों के लिए लाभांश जो है वो क्या है? तो वो कर मुक्त राशि है। इसके बाद में है दायित्वों की कुल राशि में सम्मिलित होती है, तो चुकता पूंजी जो है वो सम्मिलित होती है। समता अंशधारी होते हैं तो वो होते हैं आपके कंपनी के स्वामी। इसके बाद में है सम, समता अंशधारी कंपनी के होते हैं तो वो होते हैं आपके स्वामी। अंशों का निर्गमन किया जाता है तो वो होता है आपका सममूल्य पर, प्रीमियम पर और बट्टे पर उपरोक्त सभी। और इसके बाद में अंतिम क्वेश्चन जो है, अदत्त याचना दर्श खाता दर्शाता है तो क्या दर्शाता है? तो डेबिट शेष दर्शाता है। प्लेलिस्ट आपके सामने आने वाली है, इस प्लेलिस्ट को टच करके सारे के सारे वीडियोस और जितने भी चैप्टर वाइज सॉल्यूशंस दिए गए हैं उनको पढ़ लेना, फायदे में रहोगे। बाकी आपके एग्जाम्स जो हैं वो 50 परसेंट फिफ्टी परसेंट पे हो रहे हैं, यानी कि 50-50 चांसेस होते हैं आपके कुछ क्वेश्चंस को रिपीट करने के जो आपके सेट्स में है। तो सेट्स तो पढ़ लिए होंगे आपने, अभी तक तैयार कर लिए होंगे, इन क्वेश्चनों को जरूर तैयार करें। हर चीज़ अवेलेबल करा दी गई है। आपका बीएसटी ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है, पॉलिटिकल साइंस अपलोड कर दिया गया है, ईटीपी अभी अपलोड कर दिया जाएगा, बीएसटी अपलोड कर दिया जाएगा, उसके लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो आप टेंशन फ्री पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you very much, have a good day.